अगर आपने भी अपनी बेटी का अकाउंट Sukanya samriddhi Yojana में खुलवाया हुआ है तो इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करिएगा, क्योंकि Sukanya samriddhi Yojana के नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है। दोस्तों, अगर आपके परिवार में बेटी है तो आप भी अपनी बेटी के लिए Sukanya samriddhi Yojana में अकाउंट ओपन करा सकते हैं और दो सौ रुपये जमा कर आप 10 लाख रुपए तक का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, इस बड़े अमाउंट से आप अपनी बेटी की पढ़ाई पूरी कर सकते हैं, साथ ही साथ शादी भी आप आसानी से कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको वह नियम भी बताएंगे जो बदले गए हैं और साथ ही दोस्तों आपको वह संपूर्ण जानकारी दी जाएगी जो Sukanya samriddhi Yojana से रिलेटेड है, जैसे कि बेटी का अकाउंट कैसे ओपन करा सकते हैं, अकाउंट कराने के लिए कौन-कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे, आप अकाउंट कहाँ पे ओपन करा सकते हैं, आप पैसा कैसे जमा कर सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों और भी कई बड़ी जानकारी है जो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा एंड शेयर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Sukanya samriddhi Yojana में बड़ा बदलाव किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार द्वारा Sukanya samriddhi Yojana बेटी के लिए चलाई गई है, जिसके अंतर्गत बेटी की पढ़ाई से लेकर शादी तक बहुत बड़ा अमाउंट जोड़ा जा सकता है। यानी कि बेटे की पढ़ाई के लिए और शादी के लिए पैसा इकट्ठा किया जा सकता है। आप सभी को पता है कि बेटी के जन्म होते ही माता-पिता की चिंताएं बढ़ जाती है। दोस्तों, बच्चे की पढ़ाई व शादी को लेकर वह पैसे भी जमा करना शुरू कर देते हैं। तो वहीं दोस्तों, सरकार ने भी उन माता-पिता की मदद करने के लिए Sukanya samriddhi Yojana की शुरुआत की है, जिससे कि माता-पिता अपनी बेटी के लिए शिक्षा के लिए और शादी के लिए अमाउंट जोड़ सकें। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, तो आप अंत तक बने रहिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। तो चलिए बात करते हैं कि आप किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं, लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, Sukanya samriddhi Yojana एक ऐसी लंबी अवधि की योजना है जिसमें निवेश करने पर आप अपनी बच्ची की पढ़ाई से लेकर शादी तक के खर्चे के लिए पैसा जोड़ सकते हैं।
दोस्तों, Sukanya samriddhi Yojana के अंतर्गत 10 वर्ष से कम आयु की बच्ची का खाता उनके माता-पिता के नाम पर खोला जाता है। इस योजना के अंतर्गत सालाना आप कम से कम 250 रुपये जमा कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर देखा जाए तो 250 रुपये एक वर्ष के लिए कुछ ज़्यादा नहीं होते हैं। अगर आप इसमें अधिक पैसा जमा करना चाहते हैं तो अधिक से अधिक डेढ़ लाख रुपए तक, यानी कि एक लाख पचास हज़ार रुपये तक आप जमा कर सकते हैं। इससे ऊपर आप जमा नहीं कर सकते हैं, यानी कि 250 रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक का इसमें आप सालाना पैसे जमा कर सकते हैं अपनी बेटी के लिए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप कैसे खाता खुलवा सकते हैं। तो Sukanya samriddhi Yojana के अंतर्गत पहले बात करते हैं दस्तावेजों की कि क्या-क्या आपको दस्तावेज चाहिए होंगे। तो दोस्तों, Sukanya samriddhi Yojana के अंतर्गत खाता खोलते, खोलने के वक्त लड़की का बर्थ सर्टिफिकेट पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक में देना जरूरी है। साथ ही लड़की और उनके माता-पिता का पहचान पत्र और एड्रेस प्रूफ की ज़रूरत होती है। इसमें दोस्तों आपका आधार कार्ड भी हो सकता है। आधार कार्ड की आवश्यकता होगी, इसमें बच्ची का भी आधार कार्ड चाहिए होगा और माता-पिता का भी इसमें आधार कार्ड चाहिए होगा। अब दोस्तों, आप कैसे अकाउंट ओपन करा सकते हैं, खाता कैसे खुलवा सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों, Sukanya samriddhi Yojana का फ़ायदा लेने के लिए किसी भी नज़दीकी पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक में जाकर खुलवाया जा सकता है। Sukanya samriddhi Yojana 21 साल में मैचुअल, मैचुअल होती है और दोस्तों इसमें हालाँकि बच्चे की उम्र 18 साल होने के बाद इसमें पढ़ाई के लिए भी पैसा निकाला जा सकता है। अगर पूरी रकम की बात करें तो 21 साल होने के बाद ही आप पूरा पैसा इसमें निकाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों कुछ कंडीशन हैं जिसमें आप समय से पहले अमाउंट को निकाल सकते हैं। वह कैसे, चलिए उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। तो दोस्तों खाते में जो रकम है वह कैसे जमा की जाती है उसके बारे में जम बात करते हैं। तो Sukanya samriddhi Yojana खाते में निवेश की गई जो रकम है, इनके आप जो रकम आप निवेश करना चाहते हैं वह रकम कैश कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, डिमांड ड्राफ्ट या फिर किसी ऐसे तरीके से भी जमा कराई जा सकती है। ऑनलाइन माध्यम से भी आप यानी कि ऑनलाइन का भी सहारा आप ले सकते हैं पैसा जमा करने में। ठीक है दोस्तों, अब आपको बता दें कि खाता अगर आप बंद करना चाहते हैं उसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं कि आप यानी कि आप किस प्रकार से यहाँ पर खाता बंद किया जा सकता है।
तो Sukanya samriddhi Yojana के अंतर्गत खोले गए खाते को पहले दो परिस्थितियों में बंद किया जा सकता था। पहली, बेटे की मौत हो जाने पर, और दूसरी दोस्तों, बेटी के रहने का पता बदल जाने पर। यानी कि अगर बेटी की मृत्यु हो जाती है तो आप उस पैसे, उस अकाउंट को बंद करके और जितना भी अमाउंट आपने जमा किया है उसको आप निकाल सकते हैं, या फिर बेटी का स्थायी पता बदल चुका है जहाँ पर वह रहते हैं तो उसके बाद भी आप इस खाते को बंद कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, नए नियमों के अंतर्गत जो बदलाव किया गया है वह खाता धारक की जानलेवा बीमारी भी इसमें शामिल की गई है। अगर माता पिता की मौत हो जाती है तो उस समय भी इस खाते को बंद किया किया जा सकता है और जो भी पैसा आपने जमा किया है वह समय से पहले आप निकाल सकते हैं। अब दोस्तों, इसमें सबसे पहले बताना चाहेंगे कि इसमें और क्या बदलाव किया गया है। दोस्तों, पहले एक परिवार में से दो बेटियों को आशीष के अंतर्गत टैक्स दिया जाता था, लेकिन अब बदलाव के बाद परिवार में अगर पहले एक बेटी का जन्म हुआ है और उसके बाद दो बेटी जुड़वा हुई हैं तो तीसरी बेटी को भी इस प्रकार से आशीष के अंतर्गत दोस्तों टैक्स में छूट दी जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको किस प्रकार से रकम मिलेगी उसके बारे में भी हम आपको बताते हैं। निवेश पर आपको कितना ब्याज दिया जाएगा, तो निवेश पर दोस्तों कितना ब्याज मिलेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं। Sukanya samriddhi Yojana में निवेश पर फिलहाल दोस्तों 7.6 प्रतिशत की दर से ब्याज मिल रहा है। वहीं दोस्तों, एक महीने में अगर आप एक हज़ार रुपये जमा करते हैं, बारह महीने में बारह सौ पचास रुपये, सॉरी बारह हज़ार रुपये और पंद्रह साल में आप अट्ठारह सॉरी एक लाख अस्सी हज़ार रुपये आप जमा करते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से दोस्तों जब आपकी बेटी की आयु 21 वर्ष की होती है तो इसमें कुल जमा और प्लस ब्याज जो अमाउंट जुड़ता है वह दोस्तों तीन लाख उनतीस हज़ार दो सौ बारह रुपये होता है। वहीं 21 साल के होने पर कुल जमा प्लस कुल ब्याज की अगर हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो वापस पैसा मिलेगा बेटी को वह दस लाख अट्ठारह हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये बेटी को मिलता है। इसमें अठारह साल के आपकी बेटी की आयु होने के बाद अगर आप पढ़ाई के लिए पैसा निकलवाना चाहते हैं तो वह आप निकलवा सकते हैं, अन्यथा दोस्तों 21 साल के बाद ही आप पूरा पैसा निकलवा पाएंगे। I hope आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आपका सवाल को जवाब दिया जाएगा। और ऐसी ही महत्वपूर्ण संपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेट करिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों, आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। इस चैनल के माध्यम से आपको सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाएगी, किसी भी प्रकार का आपको भ्रमित नहीं किया जाएगा, चाहे वह योजना केंद्र सरकार की तरफ से हो या फिर राज्य सरकार की तरफ से चलाई गई हो।